नमस्कार दोस्तों जैसा कि आपको पता होगा आपका एक्जाम का कुछी दिन बचा हुआ है ठीक है तो जो एक्जाम का टाइम तो बहुत कम है तो इसमें कुछ इंपोर्टेंट कोश्चन है जो जारकन बोर्ड में यानि जो बोर्ड पर इच्छा होने वाला जो जेक बोर्ड में तिरकौन मिती से जो सवाल मतलब 99% चांस है कि पूछे जाएंगे उनमें से कुछ सवाल को हम लोगों ने सवाल करेंगे तो हम लोग परते के दिन एक दो कोश्चन को सवाल करके जाएंगे जो इक्जाम के दृष्टी से अती इंपोर्टेंट है हम लोग देखते हैं उनमें से तिरकौन मिती जो आपका चेप्टर है एकसरसाइज 8.4 का एक कोश्चन उससे आपको लॉंग कोश्च का चाएगा мои जो बहुत इंपोर्टेंट है तो हम लोग एकसरसाइज 8.4 को और 8.4 में जो कोश्चन नमर 5 है उस 5 में जो 10 कोश्चन है उसका पहला को falou करेंगे यह कोश्चन इंपोर्टेंट है इसके लाबाद दूसरा कुन है उसको भी हम्लोग अभी स्रूम करेंगे इसक और को मैं आपको बता रहा हूं वह को स्टाइब को नोट कर लिजिए आपको एक्जाम में मिल जाएगा वह कोस्टन आता हुआ ठीक है चलिए तो देखते हैं को सबसे पहले सॉल्व करेंगे और लिखेंगे LHS तो आपको पता होगा कि LHS कितना दिया हुआ है LHS दिया हुआ है कोसेक ठीटा माइनस कोट ठीटा अब इसका एक फर्मूला होता है जैसा यहां कोसेक लिखा है तो कोसेक का फर्मूला होता है वन बटा साइन ठीटा और कोट का फर्मूला होता है कोस ठीटा बटा साइन ठीटा तो आपको यह फर्मूला में सबसे पहले इसको ब्रेक करना है यान तोड़ देना है ठीक है अब इसमें करना क्या है साइन और साइन का लोग स्वाय का साइन तो यहां बचेगा वन माइनस कोस ठीटा फिर آप लिए अब इसका स्टेर्ज़ दोनों का है तो दोनों को सब्रीदए नायनि 1 वन माइनस कोश ठीटा का सभी सक्रीछ बटा हैं साइन का इसक्रीछ ठीट़ इतना इनले सकते हैं इतार करते हैं अब इसके अलाव को करना क्या है यह तो ऊपर में इसक्रीट है यानि one-mineus cos theta ka hall square बटा हम लोग sign square को लिख सकते हैं one-mineus cos square theta और one-mineus cos square theta अच्छा one है तो one-locs square भी सकते हैं ठीक है तो यह एक formula में बन गिया a square minus b square का formula होता है वो बन गिया तो इसको लोग break करते है formula में उपर सकते हैं इस तरह अलग अलग करके ठीक है इस तरह लिखा जा सकता है अब चुकि इसका फॉर्मूला होता है तो बचेगा रहते हैंस फॉर्मूला में तोड़ने के बाद यह तो झिए डिकल रहते हैंसे की इतना इतना यह इतना अपको छोड़ देना और यहां लिख देना कि यह दोणं क्या हो चुका है प्रूब्ड हो चुका है यानि सिद्ध हो चुका है ठीक है तो एट पॉइंट फॉर जो एक्सरसाइज आपका त्रिकॉन मितिका उसका जो कोश्चन नमर फाइप है उसका यह पहला कोश्चन है अब इसके बाद दूसरे कोश्चन को सॉल्व करेंगे जो आपका ऩ्रेवार जो प्रूसरे कोश्चन को सबस्टते हुआама